आज सीमा का वाकिया हुआ तो आप रोड्स पे उपर आ गई है आया के जब चंदरियान 3 पे जा गया जब अलेक्टिकल कार बनाई गई जब उनके डिजर्फ छेसो बिलियन डॉलर हुए तब आप लोग रोड्स पे निकले नहीं निकले उनफॉस्टिनेटली हमारा मुलत पाकिसान पहले बहुत बनाम है तो इसको हमें पॉस्टिफ सेंस में लेना चाहिए जो कुछ हुआ है वह बूर थोड़ा हुआ है आया के यहां पर हमारे मंदर की बात है बहुत बुरी बात है नहीं जलाए जाएं सदा मसाजित के लिए नही करदें कि वो क्या ठिकात करवाती हैaya ते सजा कि है क्या थे अगर में नांड है कि तो नोड़धाbooks करना है ऊधाल हुद कि मैंने इंडिया जाना है पहले मेने वहाँ पे कोई श्राज करना दी पूर्च को लो यदारे मों उसको छोड़ेंगे थोड़ी इंडिया को हर वक्त कोई ना कोई शोशा चाहिए चाहे वह कबूतर हो चाहे वह खुद ही अपनी फस्लों को आग लगाएं और सारे डाल दें पाकिस्तान के उपर चाहे वह ट्रेन खुद चलाएं और डाल दें सारा पाकिस्तान के और ये उनका एक हमेशा से किरदार रहा है, देखें, उन्हों ने कहा जी वो एजैंटा है यह हौत लुसका वह कारीया N अग्यार हमारों करते हैं का हमारे ज़ुत पर BORN को स्थ yan गए, कि अगर यह सोचले इंडिया के वो इनके हाथ में लग जाएंगे और यह पकड़ लेंगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है ज़िस्ता चौरांगस को हमने के नगमा जारी किया उन्होंने वहां पर लेक्टिकल कार्ड की अपनी कौम को पांसो घस पांसो मीटर लंबा जंडा देंगे चौरांगस को और पंदरांगस को फिर वही के इंडिया हमारा दुशमन है और हम बहुत धा को हम है तो अन्फोस्टिलेटि यह चीज़ को मैं बदलना हूँगा तो सिफ यह नहीं कि वह हमारा दुशमन है दुशमन की भी पॉस्टिफ चीज़े होती है मैं से चाहिए उसे दुबई से चला, निपाल पहुंचा, निपाल से बॉर्डर क्रॉस करके आपके अंदर आ गया. इंडियन कम्यूनिटी ये कह रही है, इंडियन ओफिशल्ज ये के स्टेट्मेंट दे रहे हैं, कि वो एक पाकिस्तानी एजेंट है, क्योंकि वो एक आव ही फैमिली से बिलॉंग करती है. आप इस चीज़ को अपनी अनलसिस में किस तरह दे? हम ये क्यों नहीं देखते हैं, कि इंडिया ने चिंडरियान 3 चांद पे बेज़ा है, हम ये क्यों नहीं सोचते हैं, कि इंडिया ने अपनी अलेक्ट्रिक कार मतार्फ करवा दी है, हम ये क्यों नहीं सोचते हैं, कि इंडिया का जो स्टॉक स्टेंज है, या उनका स्टेट नाजरीन है देखने वाला उसको उसका कोई मोटिवेशन मिले जैसे बात की चंद्रियान 3 की क्यों नहीं हमारे बच्चे सोचते चंद्रियान 3 क्या है क्यों बेजा ठीक है यह चीदे उन चाहिए वाकि हम आज कल जो अवराल बात करें तो हमें माईश्यत का सामना करना पड़ तो अगर एक लड़की है अब खुद देखे कि हम खुद हमारे अपने दीन में है कि दीन में तो जबर ही नहीं है ठीक है तो फिर अगर हम लोग इस चीज़ की बात कि यहां पर फत्वे दिये जा रहे हैं आम लोगों में बड़ा इग्रेशन है कि वह आएगी तो हम उसको क कोई शनान करना है वो जो उन का कोई रसम होती है कोई मख्सूस उनकी वह करनी है उसके बाद हम शादी करेंगे ये वो इससतरा की सारी बातें जो है न वह फिर कही थी कि मैंने हिंदुइजम जो है वो इक्तियार करना है ठीक है साफ जारे जो इस तरह की बातें कर रही है तो उसे हमारा मतलब के आप भी समय थी है कि हमारी अवाम हमारे उल्मा इक्राम या हमारा जो मुलक के मतलब जो हमारे कनून नाफस करने इदारे हैं उसको छोड़ेंगे थोड़ी तो इसलिए वो उसे अब अपनी जान के लाले बड़े हुए हैं कि मुझे वहां पर ना बेजा जाए तो बात यह के 24 क्रोर में से चंद जो आपके बात कर रही है मंदर गिराया वह चंद सो लोगों के चंद सो ने माइंसेट चेंज होनी चाहिए अगर तो वाकी वह ऐसा हो बातो उनके खिलाफ कारवे भी होनी इस पर हम कोई दो राय नहीं है एजे मुस्लिम एजे पाकिस्तानी कि तरफ से दिया गया थोड़ा साइड करना जहें कि यह कहा कि वह जो डेट सो साल पराना मंदिर है उसका कंस्ट्रक्शन स्ट बहुत डेंजरिस है जो कि बाद जो है कुछ खास समझ नहीं आती तो फिर आप चोड़ें इस पर हम बाद इसलिए करना चाहते कि इसमें मजाहब के वासे बाद आती है तो अनफॉस्टिलेटली हमारा मुलत पाकिसान पहले ही बहुत बनाम है तो इसको हमें पॉस्टिव से के लिए पुछ शुब बिरह चाहि आया के यहां पर हमारे मंदर की बहुत बुरी बात नहीं जला जाने सधा मसाजित के अंडर माणा के नहीं चलाए गए पहले भी बहुत बाकिया हुए इसको मजब्दी इस चीज को इंठिया प्शुल मेंडिया से इठाता है इतना वो प पर आगई है रात कि इस पहर जब आपको घर में खाना खाना चाहिए आप सीमा की वज़ा से रोड्स के ऊपर आप लोग दक्के खा रहे हैं जो कि हम इडिया के परस्ट करते हैं आया के जब चंदरियान 3 पे जा गया जब अलेक्टिकल कार बिनाई गई जब उनके डिजर्फ 600 बिलियन डॉलर हुए तब आप लोग निकले नहीं निकले अनफॉस्टनेटली हमारी मसला ये है हमारी तरजिखाथ जो हो चुकी है ना मीडिया परसंग की सोचल मीडिया ही लोगों की और तरजिखाथ सिफ मिर्च मसाला हो गया और सिर्फ और सिर्फ लाइक्स और व्यू और अगर हम लोग इसी चीज़ पर बात करें तो एक्सपेक्टेट है कि 40 दिन बाद वो लैंड हो जाएगा 23rd August को डेट पहले जो थी वो इस तरह से डिजाइन की गई थी कि वो एक्जेक्ली इंडिपेंडेंस डे पर जो है वो लांच होगा और इंडिया को गिफ्ट रहा है पांच सो फीट का एक जंडा जिस पर 40 क्रोर इंवेस्ट हो है 40 क्रोड फॉर हंडर्ड मिलियों को ख़र हम नहीं चलाई ठीक है आप 300 मिलियों कर ले 30 क्रोड कर ले क्या 30 पी एच्चे ने इसके ऊपर 300 बिलियंस मिलियंस रूपीस के कैंटर जमा करवाया था वजारत करें तो हमने घृष्टा चोड़ांगस को हमने एक नगमा जारी किया अनफॉर्शनेटी वह जानता हूं लेकिन हम यहां पर नाम नहीं ले सकते उनका उन्होंने वहां पर लेक्टिकल कार्ड की इस चोड़ांगस को उनकी जो आपने बात की कि चालीस दित में वहां पहुं लेकिन अपनोंने का कि हम स्पीड स्लो करेंगे ताकि यह पांच से बस दस दस पंदरा पंदरा से तीस चाहिस दिल लगाए लेकिन अपना टार्गेट अचीव करें जिसके लिए उन्हों यह प्रड़क्ट किया लेकिन अनफॉस्टनेटली हम फिर अपनी कौम को पांसो घस पांसो मीटर लंबा जंडा दें के चौनंगस को आपी उस दिन लाल सबस लाली पर्चम मूँ पे लगा के यह सीने पे लगा के सबस आपने आपने कमीज पैनी होगी वाइट चलवार पहनी उड्योंगा आप दिल दिल पाकिसलन करेंगे और पंदरान गश को फिर वह हमारा रिस्टेंटली दो चीजें एक चंदरियान थ्री और दूसरा जो उनके डिजर्फ इतने बढ़ चुके हैं मेरा ख्याल है यह दो लों को हमें हमारी कौम को हमारे हुकमरानों को अन्फोर्चलेटली वो तूंके पास रितनी कुवत और सिकत नहीं कि वो इसे सोच के अभी तक वो यह सोच रहे हैं कि नगरान सेट अप कैसे आने और पी-एम को बनेगा सी-एम को बनेगा शिबाशिव अगर पी-एम बनता है नवाज श्रीव शिबाशिव कहां जाएगा तो बलाब बुटु का फ्यूचर क्योंगा है तो यहां फोस्टलिटली हमरा मामला यहां जा र लें जैसे वो कहते हैं हमारे कुछ मोल भी अज़ा के दियत कर लें नहीं कि सवाब है चिल्ले काटने के लिए तो हमें मेरा ख्याल है इससे बात भी बात को खतम करते हैं बात भी हो जाएगी सवाल मेरा अब से यह है कि हम लोग जब बात तो कर लेते हम लोग चंद्रयान हो के लिए वो बहुत ज़दा अबलके उन्होंने एक स्पेस लांच वहीकल भी इंट्रड्यूस करवाया जिसके थूरू चंद्रयान को सक्सेस्फिली लॉँच किया गया इस मेक्स इंडिया देट्वेल्थ कंड्री जो जो के अपना परस्नल स्पेस लांच वहीकल रखते हैं आखिर क्या कभिया हैं जिसकी वज़े से हम इस टार्गेट को या फिर इस तरफ सोच भी निसे के मोटिवेट भी नहीं हमने सोचा बिल्कुल आप 1970 की बात करें 1970 से 1976 तक आप अगर तोई हिस्टी निकाले और वह अपने व्यूस को दिखाएं इस पर पुरा ब्लॉग करें उस वकित हमारा पाकिसान का जो स्पेस का डिपार्टमेंट सा वो कहां तरकी कर रहा था ठीक है फिर उनफोचनेटली बात भी वहीं पर आ जाती है मार्शनलास से हमारी जो स्यासी अदम इस्तिकाम का मामला था एक गोर्मिट पूरे कोई गोर्मिट पांक साल पूरे ने कर पाई फिर हमारी कुछ ऐसे फोजी हुकूमते में आई मारल मामला से और करॉप्शन की मामला थे जिसके वासे उनको फंड नहीं दिये गए जिसे पी एए तबाह हुआ पाकिसान रेलवे तबाह हुआ पीटिसील में बेच दिया ठीक है अब आपकी स्टील मिल है वो बिकने ठीक है तो मतलब कहने है कि हमारे पास अफ्रादी कुवत भी है हमारे पास जहन भी है सोच भी है अनफॉस्टनेटली मारे पास कुवत नहीं है जो कि इसको इंप्रिमेंट करवा सके वह एक कुवत है वह गौर्मेंट तो अनफॉस्टनेटली गोवर्मेंट को या तो इतना अगर वो मजबूत होई तो उनकी तरजिहाद को तदिल किया गया और उसका उनफोर्चिनलेटली जो असलात थे वो आम आदमी को पड़ा है कि आज आदम के पास दो वक्रट की डोटी कहने के पैसे नहीं है ठीक है बाद जब खुलती है तो तुल तक जाती है तो मेरा ख्याल है कि परहाल हमारी कौम को हमारी नौजवानों को यह सोचा सो चाहिए ठीक है टिक टॉक भी है बाकी मामलात भी है सोचल मीडिया भी है लेकिन इसको अगर हम पोसिटिव सेंस में यूज करें अपनी कौम की कुवत पर रहने के लिए तो मेरा ख्याल है कि हम काफी हद तक बिस्मिल्ला रख्मान रहीं बात यह इसमें के यह इंडिया की जह तक हम बात करें तो वहां के अगर मीडिया की बात करें तो वहां पर मीडिया ट्राइल आम बात है वो हर चीज़ को इस तरह मैनिपलेटिट करके लोगों के आगे इस तरह बताते हैं कि कोई भी जिसको सुझता होगा इंडिया की वो उनकी बात के ओपर यकीन भी कर लेते हैं और वो और उसके ओपर अमल भी करते हैं और सबसे एहम चीज़ ये कि वींगा पाकिस्तानी हमारी कौम को कमज़ कम बहुत सेंस है कि क्या है वहकत है क्या सच है, क्या जूट है, से पहले दो खी कर पको ये बात कि अधा कि जो उसके जो बोता आarina के दो के आ से एक मणृत है तो इसमें उसने बहुत गलत किया, इसको हम इसको अच्छा नहीं समझते, पर मेरे पास ये इक्तियार नहीं है कि मैं उसके ओपर कोई फत्वा दे सकूँ, हाँ, अब सीन इसमें ये आ जाता है कि आप ये देखें, कि जो इंडिया जो वाविला कर रहे है, तो भी बात ये है, कि पहले तो आपकी स्क्योर्टी एजेंसिस की ओपर बात आई, कि एक बंदा दुबई से चला, निपाल पहुंचा, निपाल से बॉर्डर क्रॉस करके आपके अंदर आगया, आपको पता ही है, ये सारा वहां की गवर्मेंट अपने आपको लोगों के आगे, दूसरे मुमा और दूसरा जो एजेंट होता है, वो कभी सामने नहीं आता है, उसको तो ये पकड़ भी नहीं सकते हैं, हमारी जो जो जवान है, जो इन मौमलात में इन्वाल्व होते हैं, ये उनकी हवाका भी नहीं पता होगा, कि ये अगर ये सोचल इंडिया के वो इनके हाथ में लग और ये पकड़ लेंगे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बाकी रहा है, इंडिया का एक हमेशा से किरदार रहा है, कि वो सोचल मीडिया वार में अपने आपको बहुत बर्चड़ कर बताते हैं, चाहे वो यहां से घुबारा उड़के चले जाए, पूरी दुनिया ने देखा, चाहे वो यहां से कोई कबूतर उटके चले जाए, वो भी दुनिया ने देखा, तो ये तो एक जीटी जाकती आउरत है, जो बॉडर क्रास कर गी अपने दमाग की खराफत की वज़ा से, जिसको के उसको हम दमाग की बिमारी केंगे, अच्छा से अगर हम लोग इस चीज को मंदर डिमॉलिश हुआ, उसको इस चीज से रिलेट किया जा रहा है, कि लोगों ने सीमा हैदर का गुस्ता निकाला है, इस चीज को किस्ता से देखे, नहीं देखे, मैं आपको चीज बताओ, हमेशा एक्शन का रियक्शन होता है, ठीक है, मैं तो सिंपल ये कहूंगा, कि अच्छे लोग भी हैं, बुरे भी है, पाकिस्तान में भी अच्छे होंगे और बुरे में होई, कुछ लोग कुछ चीजों को कैश करने के लिए है, कुछ लोग इस तरह के एक्दाम उठाते हैं, हमें ये देखना है कि हमारा मख़ब हमें क्या कहता है, इसलाम किस चीज की तरजीर देता है, इसलाम क्या फर्माता है, उसके मताबिक चलना है, सबसे एहम चीज कि जो यहां पर पाकिस्तान में है ही नहीं, मैं उनकी खातिर अपने मुल्क में तोड़ फोड़ शुरू करता हूं, तो यह गलत है, यह इसलाम इसकी इजाज़त नहीं देखा, बींगा और सनारीन आता है, सफिद धि जो हम रंग को किसको करता है, नॉन मुसलिम को, उसका मतलब है उस सबस हलाली पर्चम को सफिद कपड़ वे रप्रिजन्ट किया हुए, तो इसका मतलब है कि हम कहते हैं कि हमारा मुल्क बना पाकिस्तान का मतलब क्या , ला इलाह इलाला, मुह करें और हमारे मखहब नहीं इजाहले दी कि आप जितने भी अखलियत यह जो भी हैन उनको साहत लेखे चले हमारे पाकिसान में मुस्लिम के साथ हिंदू भी रहते हैं मेरे कही दोस्त क्रिस्टियें मेरे बेशमार दोस्त हैं मेरstorm大家 मैं बड़के वह अपने वह चेस्टिस में पॉप्स और वो इन सीटों के ओपर बैठे हुए हैं जो भी उनके होता है तो इसके ये मतलब नहीं है कि आप तोड़ फोड़ शुरू करते हैं क्या इंडिया में उन्होंने की हाँ इंडिया में जो मुसल्मान है जो उनके ओपर कर रहे हैं हमें उसको हैं इनको करने के लिए यही सबसे बड़ी इंडिया की अपनी बैसिकली जग हसाई इंडिया की अपनी हो रही है मैंने एक बात शुरू में आपको बता दी कि यह उसके एक जिनी खराफ़त थी जो उस औरत ने की और वो यहां से चले गई वरना कोई भी समझदार पड़ी इसा कदम नहीं उठाता है यह इसको हम जहींदी बिमार कह सकते हैं अगर है इस चीज को अगर दुमाना चाहें तो इसका बड़ा सिंपल साहला है अला ताला कमी बेशी महा फर्माएं हमें यह कर लेना चाहिए कि हम उसको यह डिक्लेयर कर दें कि यार वो एक क्या कहते हैं अबनॉर्माल ओरती जिसका दमाग काम नहीं करता था उसने इतना इंतहाई कदम उठाया चले मैं इसको इस तरह कर लेता हूं कि क्या पता के इंडिया ने खुद प्लांट कियो यह बिलाया हो यह पाकिस्तानी लोगों से मैक्सिम यही आया है ऑपिनियन के इंडियन एजें चाहे वो 47 है, चाहे वो 71 है, चाहे वो 65 की बार है, 71 की यह जितने भी मामलात है इस पें इवन यह जो अब भी नंदन था, क्या इससे बड़ी कोई मिसाल आपको दे सकता है पूरी दुनिया में, क्या पूरी दुनिया में इस तरह हुआ है कि एक मुल्क का कोई भी पाइलर्ट जो फौजी, कोई भी किसी दूसरे मुल्के उपर एक ऐसी कारवाई करे, कि उस मुल्क को तबाह करने के लिए अटेम्ट करे, और वो मुल्क उसको खैर सगाली के तोर पे वापस कर दे, यह सिर्फ क्रेडिट गोस्टू मुसलिम्स, यह सिर्फ मुसल्म की नसीब में आई यह चीज और मुसलिमत उम्मा की यह बात है, तो यह नभी करीम सल्ला लाह लिए वालियों का एक ऐसा तरीका कार जो नोंने हम लोगों को दे दिया, यह हकीकत है, क्योंकि मैं इन चीजों को इसलिए ज्यादा बीच में ला रहा हूं, क्योंकि यहां पर ड कोई ना कोई शोशा चाहिए, चाहे वो कबूतर हो, चाहे वो एक गुबारा हो, चाहे वो खुद ही अपनी फसलों को आग लगाएं और सारे डाल दें पाकिस्तान के उपर, चाहे वो ट्रेन खुद चलाएं और डाल दें सारा पाकिस्तान के उपर, यह उनका एक हमेशा से क दिर्दार रहा है इसमें हमारी मैं आप लोग क्योंकि हम लोगों से बहुत चोटे हैं सोशल मीडिया में एक चीज यह में रखिएगा कि यह लोग जिस तरह की अटेम्ट करते हैं शायद पाकिस्तान के लोग इसलिए नहीं कर पाते के हमें इजाज़त नहीं है जूट बोलने की हमारे मुसलमानों को इजाजत नहीं यहां था कि हमारे तो जितने मसलीक के रोक रहते हैं जितने भी वो बी नहीं जूट बोलता है यहां पर तो जो कृस्चिन भिखेयं है जो हिंडु भी एक गरदोस्ते मिख्यमाता तो वो एक ऐसा मौामला है इसके उपर हमारी एजन्सियों को मौनिटर करना चाहिए और वो कर भी रही होंगे